गुड मानिंग बच्चो पिछला विडियो में हम आ और आ स्वर से शब्द बनाना सीख रहे थे आपके किताब में आ स्वर से बहुत शारे शब्द बनाएं हुए हैं जैसे अमर अजर अजय अजय अकल अकल अगर अमन अमन अभय अभय अलग अलग अटक अटक अनबन अचकन अजगर अजगर यहाँ पर आप देख रहे हैं तीन और चार अक्षरों से शब्द बने हुए हैं नीचे हम देखेंगे दो अक्षरों वाले शब्द जैसे हला हल कप कप फला फल नाथा नथ च जला जल कला कल माग मग इत्र इत्र यग्या जोड यग्य बल बल वह वह यह यह जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अस्वर की कोई मात्राचिन नहीं होती है क्योंकि यह अस्वर सभी ब्यंजन वर्णों में रहता है यानि कि सभी ब्यंजन वर्ण अस्वर के मेल से बने होते हैं जैसे कि आपकी किताब में भी दिखाया हुआ है घर जोड अ जोड र जोड अ यानि कि घर यानि कि घर में यह अस्वर चुपा हुआ है और र में यह अस्वर चुपा हुआ है और इस तरह से बना है घर ऐसे ही हम अक्षरों को जोड कर शब्द बनाएंगे और उनसे हम छोटे छोटे वाक्या बनाना सीखेंगे तो अब हम वाक्या बनाना सीखेंगे जैसे अ जोड म जोड न अमन घर जोड र घर च जोड ल चल क्या बन गया अब इन शब्दों को हम जोड कर एक वाक्या बनाएं जैसे अमन घर चल दूसरा वाक्या हम देखेंगे अ जोड म जोड न अमन स जोड र जोड क सडक प जोड र पर म जोड त मत च जोड ल चल इन शब्दों को जोड कर क्या वाक्या बना अमन सडक पर मत चल तीसरा वाक्या देखेंगे अ म न अमन स म ज़ समझ कर कर पढ़ पढ़ इन शब्दों से क्या वाक्या बना अमन समझ कर पढ़ अगला वाक्या अ म र अमर बस बस पर पर च र चड इन शब्दों से क्या वाक्या बन रहा है अमर बस पर चड अगला वाक्या देखेंगे अ म र अमर जगर जगर म त मत इन शब्दों से क्या वाक्या बना अमर जगर मत अगला वाक्या यह यह कल तालब्यशा कलश उधर उधर रख रख इन शब्दों से क्या वाक्या बन रहा है यह कलश उधर रख हम लोग इन वाक्यों को फिर से पढ़ेंगे जैसे अमन घर चल अमन सडक पर मत चल अमन समझ कर पढ़ अमर बस पर चड़ अमर जगर मत यह कलश उधर रख